हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आप सभी के कहने पर सामान्य विज्ञान के 5000 most important selected question लिए गए हैं। ये जो सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं लूसेंट, Arihant, Gs pointer और स्पीडी के बुक से सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं। जो ये 5000 का सीरीज चलाया जा रहा है दोस्तों, इसका ये पार्ट वन है। पार्ट वन में हम टोटल 1000 plus most important selected question को कंप्लीट करेंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आपको यह भी बता दें कि इस वीडियो का यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका Link दे दिया गया है, वहां से इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज आपका फर्स्ट प्रश्न है कि होलोग्राफी में किस प्रकार के चित्र खींचे जाते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा त्रिविमीय, थ्री डायमेंशन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आवर्त सारणी के द्वितीय एवं तृतीय आवर्त में कितने कितने तत्व होते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आठ आठ तत्व। दोस्तों यहाँ पे आपको हम बता दें कि आवर्त सारणी का जो फर्स्ट आवर्त होता है उसमें दो तत्व होते हैं और जो सेकंड होता है उसमें तीन तत्व होते हैं और जो थर्ड होता है उसमें आठ तत्व होते हैं। सॉरी दोस्तों, जो सेकंड होता है उसमें भी आठ तत्व होते हैं। आपका फोर्थ जो आवर्त होता है उसमें आपके अट्ठारह तत्व होते हैं। इन सब प्रश्नों के भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग जीरोथेलमिया शरीर के किस अंग से संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा नेत्रों से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेबीज की बीमारी अन्य किस नाम से भी जाना जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हाइड्रोफोबिया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है। तो विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग स्कर्वी है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्यानता का एसआई मात्रक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पॉइज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे हम 1000 most important selected question को देखेंगे, इसलिए थोड़ा सा क्वेश्चन को हम फास्ट पढ़ेंगे तो आपका इससे कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन का रिवीजन हो जाएगा। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुमंडल की अनुपस्थिति में पृथ्वी के आकाश किस रंग का दिखाई देता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा काला। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जेम्स चैडविक ने किस मूल तत्व की खोज की थी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा न्यूट्रॉन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु में प्रोटॉन कहाँ स्थित होते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा नाभिक के भीतर। दोस्तों यदि आपका ये नाभिक है तो इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन गति करते रहते हैं। दोस्तों, नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं और इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर गति करते रहते हैं। प्रोटॉन पे पॉजिटिव आवेश होता है और इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव आवेश होता है। इसके अलावा आप याद रखिएगा, जो न्यूट्रॉन होता है उस पर किसी प्रकार का आवेश नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो पत्तियों का हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा क्लोरोफिल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। जल के अंदर वायु का बुलबुला किस प्रकार के लेंस की भांति व्यवहार करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अवतल लेंस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांच का रंग, कांच का जो लाल रंग क्या मिलाकर दिया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा क्यूप्रस लवण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ट्रिप्सिन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस रंग के प्रकाश में पौधों में प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लाल रंग के प्रकाश में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निमज्जित वस्तु का पता लगाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सोनार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होता है कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति को देखकर हम पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर कर सकते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा वसा अर्थात फैट। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुरक्षा के दृष्टिकोण से खाना पकाने वाले एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस को गंधयुक्त बनाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मरकैप्टन अर्थात थायो एल्कोहल। दोस्तों सभी को मरकैप्टन तो याद होता है लेकिन थायो एल्कोहल नहीं पता होता है, तो इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वड़ा वर्णांधता किन रंगों के लिए होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लाल और हरा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि मधुमेह मधुमेह से पीड़ित व्यक्तियों के शरीर में कौन सा पदार्थ नहीं पाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा इंसुलिन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैग्नीफाइंग ग्लास के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कम फोकस दूरी के उत्तल लेंस का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि कोणीय संवेग का मात्रक है, तो कोणीय जो संवेग होता है उसका मात्रक केजी मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। इसका विमीय सूत्र भी आप याद रखिएगा, एम एल स्क्वायर टी पे माइनस वन होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोणीय संवेग संरक्षण का सिद्धांत क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि अपने अक्ष पर घूमते हुए पिंड पर यदि कोई बाह्य बल आघूर्ण न लग रहा हो तो पिंड की कोणीय संवेग नियत होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? तो संवेग परिवर्तन की दर फोर्स के बराबर होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि शून्य सेंटीग्रेड ताप वाली एक ग्राम बर्फ को 80 सेंटीग्रेड ताप वाले एक ग्राम पानी में डाला जाए तो मिश्रण का अंतिम ताप क्या होगा? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जीरो सेंटीग्रेड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेज़र का अर्थ है, तो लेज़र का जो फुल फॉर्म होता है light amplification by stimulated emission of radiation होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन हो, हो जाएगा कि यकृत उत्सर्जन क्रिया में किस प्रकार सहायता करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमोनिया को यूरिया में बदलता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्मरण शक्ति एवं चिंतन का कार्य मस्तिष्क का कौन सा भाग करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सेरिब्रम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि खींचकर किसी तार की लंबाई दूनी कर देने से उसके विशिष्ट प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अपरिवर्तित रहेगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बल, संवेग, आवेग कैसी राशियां हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सदिश राशियां हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुण उनकी परमाणु संख्या के आवर्त काल होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मोस्ले। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आवर्त सारणी के चतुर्थ आवर्त में कितने तत्व होते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अट्ठारह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी वस्तु के जल तुल्यांक तथा ऊष्माधारिता के संख्यात्मक मानों में क्या संबंध होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बराबर होते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि आँख के किस भाग द्वारा आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा नियंत्रित की जाती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आइरिस द्वारा। इन सब प्रश्नों को दोस्तों आप याद रखिएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉकरोच किस समूह का प्रतिनिधित्व करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आर्थ्रोपोडा का। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कट जाने पर रक्त का लगातार दाब एवं उसका थक्का न जमना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विटामिन के।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों में ऊर्जा स्थानांतरण के लिए किस पोषक तत्व की उपस्थिति अनिवार्य है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फास्फोरस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्याज किस प्याज किस वनस्पति कुल से संबंधित है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लिलिएसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। इसका रासायनिक सूत्र मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिसंचरण तंत्र से परिसंचरण तंत्र के रक्त के थक्के की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सोडियम 25, सोडियम 24। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस विघटित होकर इक्यानवे प्रोटैक्टेनियम दो सौ चौंतीस बनता है तो इससे कितने ए और बी किरणों का उत्सर्जन होगा? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एक ए होगा और एक बी किरण होगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंथ्रोपोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जो एंथ्रो एंथ्रोपोलॉजी होता है उसमें मानव के उद्भव एवं विकास संबंधित विषय का अध्ययन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक एंगस्ट्रॉम मात्रक कितने नैनोमीटर मात्रक के तुल्य होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कि एक एंगस्ट्रॉम जो होता है 0.1 नैनोमीटर के बराबर होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैमेक्सिन का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बेंजीन हेक्साक्लोराइड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चार गुना से कम की द्रव्यमान सीमा क्या कहते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चंद्रशेखर सीमा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जो पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने की थी। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत विच्छेदन में किसी पदार्थ के रासायनिक तुल्यांक को विच्छेदित करने के लिए कितने आवेश की आवश्यकता होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम की आवश्यकता पड़ती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि एक विकिरण के उत्सर्जन से परमाणु संख्या तथा द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कि परमाणु क्रमांक वन से बढ़ जाता है, परमाणु संख्या अपरिवर्तित रहती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्थियों एवं कंकाल तंत्र के अध्ययन से संबंधित शाखा है तो उसे ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बड़ी आंत का पहला भाग क्या कहलाता है? तो जो बड़ी आंत होता है उसका पहला भाग कोलोन कहलाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूध को दही में कौन सा एंजाइम परिवर्तन करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रेनिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोई व्यक्ति कार से कोई व्यक्ति कार से घर से निकलता है तथा 30 सेकेंड पश्चात वापस लौट आता है, यदि गंतव्य तक दूरी यक्स किलोमीटर हो तो इसका औसत वेग क्या होगा? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा शून्य। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओरिजिन ऑफ स्पेसीज नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा डार्विन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा फूल किस पौधे का होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रेफलिसिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्गीकरण से संबंधित शाखा है, टैक्सोनॉमी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि रासायनिक दृष्टि से चीन क्या, चीनी क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सैक्रोज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्लोफिन को भूरी बोतलों में क्यों रखते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर बताइए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑक्सीकृत होकर यह विषैला पदार्थ हो जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ओरस्टेड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आप इस वीडियो के स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखें तो आपका प्रश्न है कि मेथिल सेलिसिलेट के अन्य किस नाम से जाना जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन के नाम से जाना जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्नेलाइट किसका खनिज है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मैग्नीशियम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल के अणु किस बंध द्वारा जुड़े होते हैं? तो जल में जो बंधन बनते हैं उपसहसंयोजी बंध द्वारा ये आपस में जुड़े होते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी माध्यम में वस्तु की चाल और ध्वनि की चाल का अनुपात काल का कहलाता है? तो मैक नंबर कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत विद्युत विच्छेदन में किसी पदार्थ के विद्युत विच्छेदन में किसी पदार्थ के एक रासायनिक तुल्यांक को विच्छेदित करने के लिए कितने विद्युत आवेश की आवश्यकता होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम विद्युत आवेश की। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियो एक्टिव आयु अंकन में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा यूरेनियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंटीज क्या होता है? तो जो एंटीजन होता है इसका राइट आंसर होगा एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक का कार्य करता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईश्वर स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो जो स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी के कारण होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रमों के रूप में सबसे पहले किस एंजाइम को तैयार किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यूरिएज। आपका नेक्स्ट प्रश्न है यूजेनिक्स किसके अध्ययन का विज्ञान है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मानवों के अनुवांशिक अध्ययन का। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वसा का पाचन कौन सा एंजाइम करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर लाइपेज होगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव द्रव्य सिद्धांत की खोज किसने की है? तो जो जीव द्रव्य सिद्धांत है शुल्ज ने की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। क्षेत्रफल दैशिक राशि का आर स्केलर राशि क्या है? दोस्तों ये स्केलर है, तो इसका राइट आंसर होगा वेक्टर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तापायनिक उत्सर्जन समतुल्य होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा द्रवों के वाष्पीकरण से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ को ज्ञापांक जी है तो उसकी अर्ध आयु एवं औसत आयु क्रमांक क्या होगा? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा N N upon one one होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त स्पंद में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विटामिन के। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा गुर्दा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कलपक्कम किसके लिए पा, पादित रहता है? कलपक्कम जो होता है परमाणु शक्ति परियोजना के लिए जाना जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पागल कुत्ते के काटने से भयानक रोग होता है, तो ये हाइड्रोफीबिया होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकृत चिकित्सा या कैंसर रोग जैसे रोग जैसे प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है।
तो गामा किरण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अब सब अपश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा 20 हर्ट्ज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वेत रंग कणिकाओं का प्रमुख कार्य होता है। तो जो श्वेत रक्त कणिका कणिकाएं होते हैं उसका जो कार्य होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रोगों से सुरक्षा करना। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त स्पंद में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विटामिन के। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पास्कल मात्रक में वायुमंडल प्रेशर कितना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा 105 पास्कल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइटोकाइनेसिस में किसका विभाजन होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कोशिका द्रव्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेथिल एल्कोहल का रासायनिक सूत्र है। तो मेथिल एल्कोहल का रासायनिक सूत्र सी एच थ्री ओ एच होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब दो कण टक्कर जब दो कण टक्कर के पश्चात एक दूसरे से चिपक जा चिपक जाते हैं तो टक्कर कहलाता है, पूर्णतः अप्रत्यास्थ होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, किसी क्षेत्र में गुरुत्वीय क्षेत्र शून्य है तो उस क्षेत्र के गुरुत्वीय विभव होगा। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कांस्टेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब प्लस क्यू आवेश को कम विभव वाले बिंदु से अधिक विभव वाले बिंदु पर ले जा जाया जाता है तो उसकी ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा बढ़ जाएगी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत क्षेत्र में स्वतंत्र ऋण आवेश गति करता है निम्न विभव से उच्च विभव की ओर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल के वैद्युत अपघटन में थोड़ा अम्ल क्यों मिलाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जल को विद्युत चालक बनाने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहु प्रचारित खतरनाक बीमारी सार्स क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सेवरल एक्यूट रिस्पायरेटरी सिंड्रोम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है, यदि दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच शक्ति और दूरी दोगुनी हो जाए तो उनके बीच लगने वाला बल, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा चौगुना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि भारत के प्रथम अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को किस अंतरिक्ष यान में गए थे? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सोयूज टी इलेवन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय शुष्क जोन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जोधपुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवों के जो क्लोन तैयार करने की वैज्ञानिक पद्धति का क्या नाम है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कोलिंग। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैव ऑक्सीकरण के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाली ऊर्जा का संचय कहाँ होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एटीपी अणुओं में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश के ध्रुवीकरण प्रभाव का पता लगाने वाले भारतीय वैज्ञानिक का नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सीवी रमन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम्स किसका संक्षिप्त रूप है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा All India Institute of Medical Science. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो श्वास की गति बढ़ जाती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो के आविष्कारक जी मार्कोनी कहाँ के रहने वाले थे? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा इटली। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोबायोलॉजी संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अति सूक्ष्म जीवों के अध्ययन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शराब का अत्यधिक सेवन करने से मानव के किस अंग की क्षति होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लीवर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धुले हुए सफ़ेद कपड़ों में नील लगाने से वह अधिक सफ़ेद व चमकीले हो जाते हैं, इसका कारण है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा प्रकाश का प्रकीर्णन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रॉबर्ट हुक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि होमोसेपियंस किस जीवधारी का वैज्ञानिक नाम है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मनुष्य का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर पौधों के मृदाविहीन संवर्धन को कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विटामिन डी की कमी के कारण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज्योति फ्लक्स का मात्रक है, तो जो ज्योति फ्लक्स का जो मात्रक है ल्यूमेन होता है। इस प्र, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैस नियतांक एसआई मात्रक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जूल प्रति केल्विन मोल होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बनिक अम्ल का रासायनिक नाम है, तो जो कार्बनिक अम्ल का जो रासायनिक नाम है फिनोल है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्नेलाइट किसका खनिज है? तो जो कार्नेलाइट होता है वह मैग्नीशियम का खनिज है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन का गति का प्रथम नियम किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जड़त्व का नियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेलाडोना नामक औषधि एट्रोपा बेलाडोना नामक पौधों के किस भाग से प्राप्त होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जड़ तथा पत्तियों से प्राप्त होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थायमीन कौन सा विटामिन है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी बी वन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंजन कंजक्टिवाइटिस शरीर के किस अंग से किस अंग का रोग है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आँख का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्यास का केंद्र कहाँ होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हाइपोथैलेमस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कच्ची जो चीनी को रंग विहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एनिमल चारकोल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अग्निशमन यंत्रों में भरी सोडियम बाइकार्बोनेट घोल किससे क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा गंधक के अम्ल से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि जो सिरका होता है कि इसका वाणिज्यिक नाम है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एसिटिक अम्ल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रॉकेट की गति पर किसके संरक्षण का सिद्धांत लागू होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर रेखीय संवेग संरक्षण का नियम लागू होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपमार्जक मिलाने से पानी के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा घट जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कितने इलेक्ट्रॉन मिलकर एक माइक्रो एम्पियर धारा विद्युत धारा को बनाते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा छः दशमलव दो पाँच गुणे दस पे बारह होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों ये यहाँ पे ये गलत लिखा है, छः दशमलव दो पाँच गुणे दस पे अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक होता है? तो जो प्राकृतिक रबड़ होता है आइसोप्रोपीन का बहुलक होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बार किसका मात्रक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा वायुमंडलीय दाब का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैलिना किसका अयस्क है? तो जो गैलिना है वो लेड का अयस्क है, अर्थात सीसा का अयस्क है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रहों की गति संबंध में केपलर का एरियल वेग के नियत रहने का नियत भौतिक जो होता है किस राशि का संरक्षण पर निर्भर करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कोणीय संवेग संरक्षण पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा यौगिक ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन के नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मेथिल सैलिसिलेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिनेबार किसका प्रमुख अयस्क है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पारे का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कीमोथेरेपी क्या होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रासायनिक पदार्थों के उपयोग से रोग की चिकित्सा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि दूरस्थ यदि दूरस्थ वस्तु से आने वाली किरणें रेटिना के आगे फोकसित हो जाती है तो दृष्टि में कौन सा दोष होगा? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा निकट दृष्टि दोष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शुष्क बैटरी में जो शुष्क बैटरी सेल में किस प्रकार की ऊर्जा संग्रहित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रासायनिक ऊर्जा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाभिक विकिरण से शरीर के कौन सा अंग सबसे पहले प्रभावित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अस्थिमज्जा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मछलियों की यकृत तेल किस विटामिन की प्रचुरता होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विटामिन ए और विटामिन डी होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि एक समान नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि कुष्ठ रोग के जीवाणु की खोज किसने की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हैंसन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फ्लेमिंग। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि परमाणु की तीसरी कक्षा सबसे बाहरी कक्षा हो तो इसमें इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा 18। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम आयन की इलेक्ट्रॉनिक संरचना होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा टू दो आठ होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका में राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा प्रोटीन संश्लेषण की सहायता करना। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वस्थ मनुष्य का डायस्टोलिक दाब एच जी के कितने एम एम के बराबर होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अस्सी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है किस रंग के प्रकाश की किरणों की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण द्रुत गति से होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूल किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कार्य का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेस्ला, जो टेस्ला होता है किस भौतिक राशि का मात्रक होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कि चुंबकीय क्षेत्र का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिकेट रोग किसकी कमी के कारण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विटामिन डी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थायमीन किस कमी से कौन सा रोग होता है? कि थायमीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बेरी बेरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑस्टियोमैलेशिया नामक रोग शरीर का कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कंकाल तंत्र। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तारे का रंग किससे निर्धारित होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा तारे के ताप से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गैस से सड़े अंडे की गंध आती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हाइड्रोजन सल्फाइड। हाइड्रोजन सल्फाइड से सड़े अंडे की गंध आती है। आपके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर के द्रव्य में जल और नमक के मिश्रण के नियम को क्या कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ओस्मा रेगुलेशन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिकरण के अस्तित्व की सैद्धांतिक घोषणा सर्वप्रथम किसने की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पी ए एम डिराक ने की थी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो ध्रुवण होता है किस प्रकार की तरंगों का गुण होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अनुप्रस्थ तरंगों का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लार किसके पाचन में सहायक होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा स्टार्च के पाचन में सहायक होते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो पित्त रस होता है उसका निर्माण कहाँ होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा यकृत में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन रक्त में किसकी मात्रा नियंत्रित करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ग्लूकोज। इंसुलिन जो होता है रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डायबिटीज के मरीज के लिए इंसुलिन का कार्य, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रक्त में चीनी के स्तर पर नियंत्रित करना होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि उस एक अधातु का नाम बताइए जो प्रकाश को परावर्तित कर सकता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हीरा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रहों की गति के नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा केपलर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समान ताप पर हाइड्रोजन, ऑक्सीजन व नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल किसमें सर्वाधिक होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हाइड्रोजन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे दिन में निकालते एवं रात में लेते हैं, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन पौधे जो होते हैं दिन में ऑक्सीजन को निकालते हैं और रात के समय ऑक्सीजन को लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हृदय पेशियों को किस धमनी के द्वारा रक्त पहुंचाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर कोरोनरी धमनी है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर के संतुलन के लिए मस्तिष्क का कौन सा भाग उत्तरदायी होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सेरिबेलम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि खून, नाखून, सींग एवं दांत किस प्रकार के कंकाल के उदाहरण है? इस प्रकार का इस प्र, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बाह्य कंकाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन का कार्य, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करना। जो इंसुलिन होता है उसका प्रमुख कार्य होता है कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? तो रेडियो सक्रियता की खोज हेनरी बेकुरल ने की थी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस रेडियो एक्टिव तत्व का नाम उसकी खोजकर्ता के देश पोलैंड के नाम पर रखा गया है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पोलोनियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाभिक से निकलने वाली तीन विकिरणों में किसकी वेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा गामा किरणें। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तापमान की अभिक्रिया पदार्थ की किस अवस्था में होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्लाज्मा अवस्था में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिरका उद्योग में कौन सा जीवाणु प्रयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एसिटिबैक्टर एसिड होता एसिटी होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन जीवाणुओं का साइनोबैक्टीरिया के नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा नीले हरे शैवाल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ओराइजा सेटा सेटाइवा होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुवांशिक का जो सिद्धांत होता है किसने प्रतिपादित किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मेंडल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेबीज नामक रोग, जो रेबीज नामक रोग में मनुष्य कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा तंत्रिका तंत्र। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाचन की दृष्टि से आहार नाल का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा छोटी आंत। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर के किस भाग द्वारा ताप को नियंत्रित किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा त्वचा के द्वारा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धनुष टंकार नामक बीमारी से बचाव के लिए कौन सा इंजेक्शन लगाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एटीएस, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों और उनके वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाता है? तो पारिस्थितिकी कहलाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑस्टियोमैलेशिया, ऑस्टियोमैलेशिया जो होता है नामक रोग में शरीर कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कंकाल तंत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि किसी वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उसका वजन कम क्यों हो जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उत्प्लावक बल के कारण। दोस्तों इस वीडियो का यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया गया है, वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि बिजली की घंटी के विद्युत धारा के किस प्रभाव का उपयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा चुंबकीय प्रभाव। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्थि एवं कंकाल तंत्र के अध्ययन में कौन सा शाखा संबंधित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑस्टियोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कोशिकांग को आत्महत्या के थैली कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा लाइसोसोम को। लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली के नाम से भी जाना जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवकों की कोशिका जो भित्ति होता है किस पदार्थ की बनी होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा काइटिन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्याज किस वनस्पति कुल से संबंधित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लिलिएसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियो सक्रिय आयु अंकन में किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यूरेनियम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कोशिकांग को आत्महत्या के थैली कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लाइसोसोम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर के नाम के साथ किसका आविष्कार जुड़ा है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा परमाणु बम। परमाणु बम के खोज ओपेनहाइमर ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिलिकोसिस की बीमारी कहाँ पर काम करने वाले लोगों को होने की संभावना रहती है? इस प्रकार का राइट, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सिलिका की खदानों में काम करने वाले लोगों को होने की संभावना होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक हरी पत्ती अंधेरे कमरे में रखकर लाल प्रकाश से प्रकाशित की जाती है तो पत्ती कैसी दिखाई देगी? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा काला। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब जर्मेनियम क्रिस्टल से सूक्ष्म मात्रा में आर्सेनिक की अशुद्धियाँ मिला दी जाती है तो बनता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर का कोर किस धातु का बना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सॉफ्ट आयरन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिविटी की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो रेडियो एक्टिविटी की जो खोज है दोस्तों हेनरी ने, हेनरी बैकुरल, बैकुरल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है यदि किसी कॉनकेव दर्पण को पानी में डुबाया जाता है तो उसकी फोकस दूरी पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अपरिवर्तित रहेगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेसमेकर किसकी गति को आसा किसकी गति को सामान्य बनाने के लिए लगाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हृदय गति को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हृदय संबंधित असामान्यताओं का पता लगाता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेंडल के द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आनुवांशिकता का सिद्धांत कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिकांश ओजोन किस मंडल में संकेंद्रित रहता है? तो अधिकांश जो ओजोन होता है स्ट्रेटोस्फीयर में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेस्ला किसका मात्रक है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फ्लक्स घनत्व का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस की बीमारी किसे प्रभावित करती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हड्डियों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच-, कच्चे फलों की कृत्रिम रूप से पकाने में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एथिलीन एवं एसिटिलीन होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों में शर्करा एवं पोषक तत्वों के स्थानांतरण के लिए किस पोषक तत्व की उपस्थिति अनिवार्य है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पोटास। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोहा पौधे में क्या भूमिका निभाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन का स्थानांतरण एवं क्लोरोफिल तथा प्रोटीन के निर्माण में सहायक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा टाइलिन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस स्थिति में रक्त का थक्का नहीं जमता उसे क्या कहते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हीमोफीलिया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर के किस भाग को स्ट्रेटम कार्निया कहते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सबसे बाहरी परत को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊपरी बाहु की अस्थि किस नाम से जाना जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ह्यूमरस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए का आविष्कार, डीएनए का अनुवांशिक कोड किस वैज्ञानिक ने किस वर्ष ज्ञात किया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने उन्नीस सौ पैंसठ में ज्ञात किया था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार सेंटीग्रेड पर पानी के लिए कौन सी राशि अधिकतम होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा घनत्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किसके रूप में किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मॉडरेटर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेसर बीम की सहायता से त्रिविमीय प्रतिबिंब बनाने की विधि को क्या कहा जाता है? तो इससे का राइट आंसर हो जाएगा होलोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि गन मेटल के संगठक तत्व हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तांबा, टीन और जस्ता, ये जो होते हैं गन मेटल के संगठक होते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा जो फूल होता है किस पौधे का बना, किस पौधे का होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रेफ्लिशिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्सोबायोलॉजी किसका अध्ययन कहलाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अन्य ग्रहों के जीवों का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेशियों में लैक्टिक एसिड के जमा हो जाने में हमें क्या होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा थकान महसूस होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कालाजार नामक बीमारियों का संक्रमण किसके द्वारा होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सैंड फ्लाई के द्वारा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या मतलब होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि से तापमान में वृद्धि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में कौन सा ईंधन प्रयुक्त किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यूरेनियम प्लूटोनियम कार्बाइड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस दृष्टि दोष को दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस के चश्मे दिए जाते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दृष्टि वैषम्य को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर रिएक्टर किस राज्य में स्थित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा तमिलनाडु। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेजर किसका संक्षिप्त रूप है? दोस्तों ये ये प्रश्न कई बार रिपीटेड हो चुके हैं कि लेजर किसका संक्षिप्त रूप है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा light amplification by stimulated emission of radiation होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोबाल्ट ऑक्साइड कांच को कौन सा रंग प्रदान करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा गहरा नीला होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है रॉकेट के द्वारा ऊपर जाने का सिद्धांत, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रेखीय संवेग संरक्षण का सिद्धांत होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेनियम सेल में प्रयुक्त धातु है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तांबा तथा जस्ता होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीले लिटमस पत्र को लाल कौन करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अम्ल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डार्विन ने। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों में प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक तत्व है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पौधों की मृदा वाहिनी संवर्धन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जंपिंग जीन का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बारबरा मैक्लिनटॉक ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव रक्त में प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाला स्कंद रोधी है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हेपरिन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोनिया बिंद से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आँख। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लवन करती हुई वस्तु का भार होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा शून्य। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो आवेशित चालक को जोड़ने पर शून्य आवेश प्रवाह की शर्त है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोनों समान विभव पर होंगे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वायरस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है केंद्र की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट ब्राउन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डायस्टेज एंजाइम किसका पाचन करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा स्टार्च का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए की द्विकुंडलित संरचना किसने दी थी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वाटसन एवं क्रिक ने। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक दृष्टिकोण से चीनी क्या है? इस प्रकार इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सैक्रोज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवतल उत्तल लेंस कैसा है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अभिसारी। अब अभिसारी एवं अपसारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के सॉरी दोस्तों, अवतल उत्तल लेंस कैसा है? तो अभिसारी या अपसारी, तो उत्तर होगा अभिसारी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेरित विद्युत दाहक बल फ्लक्स परिवर्तन की ऋणात्मक दर के बराबर होता है, यह किसका नियम है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पॉजिट्रॉन की खोज कब और किसने की थी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 1932 में एंडरसन ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस प्रकार के लोहे में कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पिटवा लोहा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाटर गैस किन दो गैसों का मिश्रण होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड तथा हाइड्रोजन का मिश्रण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है एंटीपायरेटिक्स का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा शरीर का दर्द और बुखार उतारने के लिए होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसकी देन है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वाटसन और क्रिक की। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रॉबर्ट कोच को 1905 में नोबेल पुरस्कार किस कार्य के लिए दिया गया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सर्वप्रथम जीवाणुओं का कृत्रिम संवर्धन तथा एंथ्रेक्स व टीबी के जीवाणुओं को अलग करने के लिए दिया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोकोफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ई का होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कोलाइटिस, जो कोलाइटिस रोग में प्रभावित होने वाला अंग है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा छोटी व बड़ी आंत प्रभावित होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैडम क्यूरी ने किस अयस्क से रेडियम प्राप्त किया था? तो इस प्रश्न इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चीप ब्लेंड से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है रेशम का कीट अपने भोजन के लिए किस पौधे पेड़ की पत्तियों का प्रयोग करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा शहतूत की पत्तियों से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खाद्य तेलों को किस प्रक्रिया से वनस्पति घी में बदला जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि हाइड्रोजन हाइड्रोजनेशन का प्रक्रिया से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्रुवण किस प्रकार की तरंग का गुण है? तो अनुप्रस्थ तरंग का गुण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धातुओं के विद्युत की कुछ सुचालक होने का कारण है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा उनमें अधिक संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी धातु मजबूती से स्टील के बराबर किंतु भारत में उससे लगभग आधी होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा टाइटेनियम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेलाग्रा से किसकी कमी से होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नियासिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चौदह वाष्प घनत्व वाली गैस का अणु भार कितना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोने के आभूषण बनाने के लिए सोने में कौन सी धातु मिलाई जाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तांबा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विषाणु को क्रिस्टल के रूप में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए किस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार सम्मानित किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा स्टेनलो को। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि अम्लीय मृदा को सुधारने के लिए प्रयोग किया जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चूना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टार्च को माल्टेज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एमाइलेज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वैज्ञानिक की किस अंग की गड़बड़ी से मधुमेह की बीमारी होने की संभावना है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अग्न्याशय से, अर्थात पैनक्रियाज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एलपीजी का पूरा नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। तो जो एलपीजी होता है उसका जो फुल फॉर्म होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं कि लाल, नारंगी, पीले, हरे रंग के प्रकाश के फोटॉन में सबसे अधिक ऊर्जा किसमें होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हरे रंग की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि चिकित्सा विज्ञान का जनक किस जंतु वैज्ञानिक को कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हिप्पोक्रेट्स को कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आनुवांशिक के नियम बनाने का श्रेय किस वैज्ञानिक को जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्रेगर मेंडल को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैगोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जो मैगोलॉजी होता है उसमें स्तनधारी जंतुओं का अध्ययन किया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओजोन गैस में किसमें किस तरह की गंध आती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होता है कि सड़ी मछली की तरह गंध आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोरेक्स रासायनिक दृष्टि से है, तो बोरेक्स क्या है? तो सोडियम टेट्राबोरेट होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? तो जो मक्खी होता है उसका लार्वा को माइगेट बोलते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बरगद के पेड़ के नीचे लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्राप्त जड़ें कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फार्माकोग्निस, जो फार्माकोग्निस के अध्ययन के क्या कहलाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा औषधि योग अध्ययन। औषधियों का जो अध्ययन होता है फार्माकोग्निसी कहलाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कैलोमल का रासायनिक नाम क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मर्क्यूरस क्लोराइड कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैलियम दूरदर्शी के अभिदृश्य की फोकस दूरी 100 सेंटीमीटर तथा नेत्रिका 2 सेंटीमीटर है, तो नॉर्मल विजन के लिए दूरदृष्टि की लंबाई होगी ये 98 सेंटीमीटर होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तारों व सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन के फलस्वरूप तारों व सूर्य की ऊर्जा प्राप्त होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब दो वस्तु किसी तीसरी वस्तु के तापीय संतुलन में है तो ये परस्पर भी तापीय संतुलन में होती है, यह नियम कहलाती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऊष्मागतिकी का शून्य नियम कहलाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रमन प्रभाव जिसके लिए सीवी रमन का नोबेल पुरस्कार प्रदान हुआ का संबंध भौतिक विज्ञान के किस विषय से है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अल्फा किरणों से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पटाखों व बारूद में लाल रंग किसके कारण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रॉन्शियम के कारण कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इस वीडियो के यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया गया है, वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं ये सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जेट इंजन की कार्यप्रणाली किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू जोहनसेन ने किया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाला आईसी चिप किसका बना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सिलिकॉन। जो कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाला आईसी चिप होता है सिलिकॉन का बना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की सिलिकॉन वैली कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बंगलोर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांच की समतल प्लेट की फोकस दूरी कितनी होगी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अनंत। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता है तो उसकी दृष्टि कौन सा दोष होगा? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा निकट दृष्टि दोष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी का नाम क्या है? तो इस प्रकार इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा स्टेपेडियस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे के किस भाग में प्रायः परागकणों का निर्माण होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा फूल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन इंच में कितने मिलीमीटर होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 25.4 मिलीमीटर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि वेसेक्टोमी तथा ट्यूबेक्टोमी क्या कहलाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा संतान उत्पत्ति की क्षमता को रोकने के लिए पुरुषों की नसबंदी को वेसेक्टोमी और महिलाओं की नसबंदी को ट्यूबेक्टोमी कहला कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साबुनों जो साबुन जो साबुन होते हैं, साबुनों के घोल के बुलबुले रंगीन प्राप्त होते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश व्यतिकरण। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है विटामिन ए का संग्रह किस रंग में होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा यकृत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि हवा में O2 की सामान्य मात्रा के साथ साथ CO भी हो तो मनुष्य दम घुटने लगता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हीमोग्लोबिन O2 के बजाय CO से अधिक तत्परता से संयोग करेगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवाणु को किन कारणों से एक पादक माना जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कोशिका भित्ति। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन सब प्रश्नों का आप याद कर लीजिएगा दोस्तों कि मधु मधुमक्खी की भाषा का अनुवाद करने वाला वह कौन सा वैज्ञानिक था जिसे नोबेल पुरस्कार सम्मानित किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कि कार्ल वान फ्रिश था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से सूखा रोग होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन डी की कमी से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खसरा रोग किससे फैलता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वायरस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन की खोज किसने की थी? इस प्रकार इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बैटिंग बेस्ट ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बिना मिट्टी पानी की खेती से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काट लीवर ऑयल किस विटामिन का प्रचुर स्रोत है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए, विटामिन डी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ताप पर एंजाइम सर्वाधिक सक्रिय होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चालीस सेंटीग्रेड पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अत्यंत निम्न ताप पर भौतिक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्रायोजेनिक्स कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तारे का रंग किससे निर्धारित होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तारे के ताप से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक दृष्टि से भारी जल क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैसों की बाह्य कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीरा और ग्रेफाइट किसका अपरूप होते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कार्बन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गैस से सड़े अंडे की गंध आती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड गैस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि न्यूरॉन किसकी इकाई का नाम है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तंत्रिका तंत्र की इकाई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लौंग के तेल का प्रमुख घटक जो दांत का दर्द दूर करने में प्रयुक्त होता है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यूरेनाल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आइकोनोग्राफी के अंतर्गत किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इस शाखा के अंतर्गत मूर्तियों एवं प्रतिमाओं का अध्ययन किया जाता है। तो आइकोनोग्राफी होता है उसके अंतर्गत मूर्तियों एवं प्रतिमाओं का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल में प्रकाश का वेग कितना होता है? तो जो जल होता है उसमें प्रकाश का वेग दो लाख पच्चीस हजार एम एम पर सेंटीग्रेड प्रति सेंटीमीटर होता है, सॉरी प्रति सेकेंड होता है। दो लाख पच्चीस हजार एम एम प्रति सेकेंड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पारसेक कितने मीटर के बराबर होता है? तो जो एक पारसेक होता है वो zero point three point zero nine गुणे दस पे सिक्सटीन मीटर के बराबर होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका का ऊर्जा कहे जाने वाले माइटोकॉन्ड्रिया नामक सर्वप्रथम किसने दिया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी बेंडा ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु में ध्वनि का वेग किस अवस्था में बढ़ जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आर्द्रता बढ़ जाने पर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लाइसोजाइम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु रिएक्टर तथा परमाणु बम में मूल अंतर क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि परमाणु रिएक्टर चैन रिएक्शन को कंट्रोल करता है, जबकि परमाणु बम अनियंत्रित होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी वस्तु का वेग दुगुना करने से उसकी गतिज ऊर्जा कितनी हो जाती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार गुनी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन होता है? तो किसकी कमी के कारण बर्फ चलना कठिन होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा घर्षण। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है झील में फेंके हुए पत्थर के डूबने पर उत्क्षेप बल का क्या होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नियत रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजली के बल्ब में फिलामेंट से कांच तक उष्मा किस विधि से संचालित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विकिरण। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर वायुमंडल ना होता तो दिन की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ता? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कमी हो जाता। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके कारण खुले में रखा दूध कुछ देर बाद खट्टा हो जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लैक्टिक अम्ल बन जाने के कारण। लैक्टिक अम्ल बन जाने के कारण दूध कुछ देर बाद खट्टा हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभ्रक उष्मा और विद्युत के लिए क्रमशः होता है। तो जो अभ्रक होता है उष्मा के लिए सुचालक का कार्य करता है, जबकि विद्युत के लिए यह कुचालक का कार्य करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब दो हल्के नाभिक मिलकर भारी ना भारी नाभिक की रचना करते हैं तो उनमें कौन सी प्रक्रिया होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा नाभिकीय संलयन होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी से पलायन वेग का मान कितना होता है? तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। तो इसको याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फोबोस एवं डीमोस किस ग्रह के उपग्रह है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मंगल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंजेक्शन देते समय प्रयुक्त जल किस विधि द्वारा तैयार होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आसवन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंधक के समय गंधक के साथ रबर को गर्म करने की क्रिया जो होती है क्या कहलाती है? वलनीकरण कहलाती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैक्टीरियोफेज क्या कहलाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बैक्टीरिया का परजीवी वायरस कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिवता में बीटा किरणें होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि रेडियो एक्टिविटी में बीटा जो किरणें होती हैं ऋण आवेशित होती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन फ्लोराइड कहलाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो जो शुद्ध सोना होता है चौबीस कैरेट का होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी चालक के सिरे के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। यह नियम जो होता है ओम का नियम कहलाता है।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एमिलेस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु घड़ी किस प्रवाह के अंतर्गत आता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव कहलाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सॉरी दोस्तों कि प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है। यह सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आइंस्टीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आग लगने वाला नापाम बम में आग उत्पन्न करने वाला मुख्य पदार्थ कौन सा है? तो उस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नेफ्थेनेट पामीटेट होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हवाई जहाज को बनाने में कौन सा फाइबर का प्रयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कार्बन फाइबर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल के प्रवाह में कौन सा नियम लागू होता है? तो जो जल का प्रवाह होता है उसमें बर्नौली का नियम लागू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एस्कॉर्बिक अम्ल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा कार्बनिक यौगिक सर्वप्रथम संश्लेषित होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा यूरिया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ह्यू फ्रीडेवी हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिन तत्वों की परमाणु संख्या समान परंतु द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं वे कहलाते हैं समस्था सम, समस्थानिक आइसोटोप्स कहलाते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन सब प्रश्नों को दोस्तों आप एक या दो बार वीडियो को देखकर याद कर लीजिएगा। ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम से पूछे गए प्रश्न लिए गए हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केवराटोमलेशिया या जीरोथेल्मिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टमाटर के फलों का रंग किसके कारण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लाइकोपीन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन किस प्रवाह किस परिवार के तत्व हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हैलोजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि बिजली के चमकने के कारण हवा में मौजूद ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ भाग किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन ऑक्साइड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संकट अवस्था में हमें प्रतिकूल परिस्थितियों से निपटने के लिए कौन सी ग्रंथि का स्रावण तैयार करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एड्रिनल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि मादा एनोफिलीज मच्छर के मुखांग में चुभने वाला अंग होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मैक्सिला और मैंडिबल होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु भट्टियों में भारी जल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मंदक के रूप में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोताखोर समुद्र के अंदर सांस लेने के लिए किन गैसों का मिश्रण उपयोग करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हीलियम और ऑक्सीजन का प्रयोग करता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूल प्रति सेकेंड किसका मात्रक है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा शक्ति का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फेरेल का नियम हवा के किस भौतिक कार्य से संबंधित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दिशा। फेरेल का नियम जो होता है हवा के दिशा भौतिक से संबंधित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रश्न केल्विन पैमाने पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर पानी का क्वथनांक कितना होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय मोर का जीवन वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सॉरी दोस्तों, जो भारतीय मोर होते हैं उनका जो वैज्ञानिक नाम होता है पेपो क्रिस्टेटस होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर शरीर में रक्त अल्पता की बीमारी को किस नाम से जाना जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एनीमिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाइटनिंग कंडक्टर का आविष्कार करने वाले अमेरिकी वैज्ञानिक थे तो बेंजामिन फ्रैंकलिन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि 98.6 फ़ारेनहाइट तापक्रम का मान सेंटीग्रेड इकाई में कितना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 37 सेंटीग्रेड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सेल्यूलोज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत की विद्युत की वह मात्रा जिससे 108 ग्राम चांदी कैथोड पर जमा होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक फैराडे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की आयु किस विधि से ज्ञात करते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यूरेनियम डेटिंग विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम में किसका प्रयोग किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्लूटोनियम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वैज्ञानिकों ने, किस वैज्ञानिकों के प्रयोग से वह साबित होता है कि डीएनए एक अनुवांशिक पदार्थ है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हर्षेज एम चेंज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिरके में कौन सा अम्ल होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एसिटिक अम्ल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेमेटाइट खनिज कौन सी धातु प्राप्त होती है? तो हेमेटाइट जो होता है उससे लोहा प्राप्त होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेंडल का नियम संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अनुवांशिकता से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टील पर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा गैल्वेनाइजेशन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यांत्रिकी ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, में बदलने वाला यंत्र है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डायनेमो। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूक्ष्म कणों की किसी द्रव या गैस के दिशाहीन स्वच्छंद गति को कहते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ब्राउनियन मूवमेंट कहलाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विज्ञान की वह शाखा कि फोटोसोनिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पौधों पर ध्वनि का प्रभाव होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रेस्कोग्राफ यंत्र से क्या जाना जा सकता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पौधों के बढ़ने की दर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अमीनो अम्लों से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी अम्लीय है या क्षारीय? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अम्लीय। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर से क्या नापते हैं? तो इस प्रश्न इसका प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि क्षणिक आवेश को नापते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शंट का अस्थायी रूप से उपयोग किस यंत्र में किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अमीटर।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त कोष में रक्त किस रसायन के साथ मिलकर रखा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम नाइट्रेट के साथ रखा जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉपर सल्फेट को किस अन्य नाम से भी आमतौर पर जाना जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ब्लू विट्टाल के नाम से जाना जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर से संबंधित शब्द का क्या अर्थ है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज के नाम से जाना जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैस विसरण का नियम जो होता है किसने प्रतिपादित किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्राहम ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खाने की जो सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट। तो जो खाने वाले सोडा का रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृत्रिम उपग्रह में ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सौर बैटरी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आकाश का सबसे चमकीला सितारा है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा साइरस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीकरण की क्रिया में इलेक्ट्रॉन में क्या होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उसमें हानि होती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नोबल गैस गैसें जो होती है किस अन्य परमाणु से क्रिया क्यों नहीं करती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि इनकी जो बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण होते हैं उसके कारण नोबल गैस अन्य परमाणु से क्रिया नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी में साबुन घोलने से पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पटाखों में लाल रंग किस तत्व की उपस्थिति के कारण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इंस्टांसियम की उपस्थिति के कारण। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फलों को पकाने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एथिलीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पोमोलॉजी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त कोष में रक्त किस रसायन के साथ मिलाकर रखा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम नाइट्रेट व डेक्सट्रेट के साथ रखा जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश में ध्रुवण की घटना का क्या सिद्धांत है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश की तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे कहलाती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक प्रकाश वर्ष में होते हैं नौ दशमलव चार छः गुणे दस पे बारह किलोमीटर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फोटोग्राफी में प्रायोगिक जाने वाले हाइपोविलियन का रासायनिक नाम क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम थायोसल्फेट होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुक्म का नियम विज्ञान के किस शाखा से संबंधित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा भौतिकी विज्ञान। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो डॉपलर का प्रभाव है किस क्षेत्र से संबंधित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ध्वनि तथा प्रकाश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड्डियों में फास्फेट किस रूप में पाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम फास्फेट के रूप में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैनोमीटर से क्या मापा जाता है? तो मैनोमीटर से गैसों के दाब को मापा जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेरामाइसिन नामक एंटीबायोटिक किस जीवाणु से प्राप्त होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रेप्टोकोकस रिमोसस के नाम से जाना जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर, ध्वनि की चाल पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ध्वनि की चाल पर प्रेशर का जो प्रभाव होता है कोई प्रभाव नहीं होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की थी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आर ए मिलिकन ने की थी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चालक की जो वैद्युत प्रतिरोधक का मात्रक है, इस प्रश्न का राइट आंसर ओम होगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पाँच दशमलव पाँच ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मन सिल्वर में कौन कौन से संगठक होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तांबा, निकिल और जिंक। दोस्तों यहाँ पे आप एक मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न आपको हम बता दे रहे हैं कि जो जर्मन सिल्वर होता है उसमें सिल्वर की मात्रा नहीं होती है। ये प्रश्न आपसे एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चुंबक जो झुकाव होता है, चुंबक झुकाव की समान स्थिति दर्शाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आइसोक्लिनिक कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्षियों पक्षियों की पूंछ उनके किस काम आती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हवा में उड़ते समय संतुलन बनाए रखने के लिए। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका ऊर्जा घर किसे कहते हैं? तो जो कोशिका की ऊर्जा घर होता है माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि घरों में बिजली सप्लाई के लिए तीन तरह के तारों का प्रयोग किया जाता है, लाइन, न्यूट्रल और अर्थ। इसी क्रम में तारों का रंग होता है। तो जो लाइन होते हैं उसका लाल रंग होता है और न्यूट्रॉन का काला रंग होता है और जो अर्थ होता है, अर्थ का जो रंग होता है हरा रंग होता है। इस प्रश्न को आप याद रखिएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो ध्रुव तारा अपने स्थान पर स्थित रहती क्यों होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की सीध में होने के कारण। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तारा बनने की जो प्रक्रिया का प्रारंभ किन गैसों से होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन और हीलियम से होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से बना है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पूर्व सोवियत सहयोग से वो बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 28 फरवरी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राइबोफ्लाविन का रासायनिक नाम विटामिन बी ट्वेल्व है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मधुमक्खियों के काटने पर किसके कारण दर्द होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा फॉर्मिक अम्ल के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवेग कैसी राशि है, सदिश अथवा अदिश? तो संवेग जो होता है एक सदिश राशि है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेमेटाइट किसका अयस्क है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आयरन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्य में ऊर्जा का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नाभिकीय संलयन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूपर्पटी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है। जो भूपर्पटी होता है उसमें सर्वाधिक जो पाया जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो ध्वनि का वेग होता है अनुमानतः कितना होता है? ध्वनि का जो वेग होता है 330 मीटर प्रति सेकेंड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी के घनत्व किस ताप पर अधिकतम होती है? तो पानी का जो घनत्व होता है 4 सेंटीग्रेड पर अधिकतम होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर सी वी रमन को भौतिक का नोबेल पुरस्कार कब मिला था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 1930। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटरों के इंटीग्रेटेड सर्किट के लिए चिप्स असाधारणता किसके बनाए जाते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी हड्डी, जो मनुष्य के शरीर की जो सबसे लंबी हड्डी होती है फीमर को होती है। इसके साथ आप याद रखिएगा कि मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीस होता है, जो कान की हड्डी होती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो ब्लू विट्रॉल के नाम से जाना जाता है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट को ब्लू विट्रोल के नाम से जानते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों से किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तना से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि होलोग्राफी किसकी तकनीक है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वस्तु के त्रिविम प्रतिरूप को अंकित करने की, पुनरावृत्ति करने की होलोग्राफी तकनीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन की खोज किसने की थी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एफ जी वेटिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टमाटर का रंग पकने पर लाल क्यों हो जाता है? तो टमाटर का जो रंग होता है पकने पर लाल हो जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्रोमोप्लास्ट के कारण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी संबंधित है जीव व पर्यावरण के सहसंबंधों से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो भारत में अंतरिक्ष आयोग की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान भारत में कब प्रारंभ किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बयालीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आई राइट क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विकलांगों का कंप्यूटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि पृथ्वी से पलायन वेग का मान कितना होता है? कि पृथ्वी से पलायन वेग का जो मान होता है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंद्रधनुष किसका उदाहरण है? तो इंद्रधनुष जो होता है अपवर्तन, विक्षेपण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य विभिन्न रंगों के होते हैं क्योंकि उनमें पाया जाता है। इस सॉरी दोस्तों, जो पुष्प होते हैं विभिन्न रंगों के होते हैं क्योंकि उनमें पाया जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एंथोसाइनिन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेब का जो खाने योग्य भाग होता है उसे रसदार थैलामस कहते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में एक मिनट में कितनी बार हार्ट बीट्स होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बहत्तर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वयं बिना बदले रासायनिक अभिक्रिया की दर में परिवर्तन लाने वाले पदार्थ को कहते हैं, तो उसे उत्प्रेरक कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार पानी का सामान्य क्वथनांक कितना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो सौ बारह फ़ारेनहाइट। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्य परमाणु संख्या लेकिन अलग द्रव्यमान संख्या वाले अणु कहलाते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा समस्थानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो इंसुलिन की जो खोज है एफ जी बैटिंग ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साबुन के बुलबुले में प्रकाश की घटना के कारण रंग दिखाई देता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा व्यतिकरण के कारण। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गतिमान आवेश उत्पन्न करता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र दोनों को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अल्फ्रेड नोबल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तारे का रंग किसका परिचायक होता है? तो जो किसी तारे का जो रंग होता है तारे के ताप का परिचायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारी जल होता है, तो भारी जल जो होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड को कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्जेंटाइट किस धातु का अयस्क है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चांदी का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूध का पीएच मान होता है, तो दूध का जो पीएच मान होता है छः दशमलव छः होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ बनता है, वह कहाँ इकट्ठा होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है कि यकृत में बनता है और गाल ब्लैडर में एकत्रित होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशियां का नाम क्या है? इस तो मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशियां स्टेपेडियस कहते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन है कि जो हिस्टोलॉजी होता है, हिस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इस प्र, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऊतकों का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन प्रति केजी किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो इस प्र, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा त्वरण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयोडीन टिंचर क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आयोडीन का एल्कोहली विलयन होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो तरंगे वायुमंडल के किस मंडल में परावर्तित होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आयन मंडल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पायरोडॉक्सिन किसका रसायन रासायनिक नाम है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन बी सिक्स। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैनोमीटर से क्या नापते हैं? तो मैनोमीटर से गैस के दाब को नापते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार अर्ध आयु के बाद किसकी, किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ का कितना भाग अविघटित रह जाएगा? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक बटा के सोलह भाग या छः दशमलव दो पाँच परसेंटेज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शुष्क छिपाक का कारण है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए की कमी के कारण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम के किस यौगिक को वाटर ग्लास कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम सिलिकेट को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चुंबकीय दृष्टि से ऑक्सीजन है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पैरामैग्नेटिक होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक रेडियो एक्टिव तत्व का परमाणु क्रमांक जेड है, इससे एक बीटा कण उत्सर्जित होने पर यह कितना हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा जेड प्लस वन हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रदरफोर्ड ने भौतिकी में किस मूल कण की खोज की थी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्रोट्रॉन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त का थक्का किस रोग में नहीं जमता? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हीमोफीलिया में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए उपस्थित होते हैं, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा केंद्रक में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुवांशिकता का भूमिका किसने निर्दिष्ट की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल ने। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक परमाणु द्रव्यमान इकाई को पूर्ण रूप से ऊर्जा में परिवर्तित करने पर कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नौ सौ इकतीस। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी में हवा का बुलबुला किस प्रकार के लेंस की भांति कार्य करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अवतल लेंस की भांति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा का। जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है ऊर्जा का मात्रक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिविता की इकाई क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बेक्यूरल। रेडियो एक्टिविटी का जो इकाई होता है बेक्यूरल होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या कहलाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर एकोस्टिक कहलाती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन के विराम ऊर्जा होते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा zero five zero point five one milli electron volt होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो प्रतिदीप्ति घनत्व का मात्रक क्या कहलाता है? जो प्रतिदीप्ति घनत्व का मात्रक लक्स कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, बादल का हवा में तैरने का कारण क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वायु की श्यानता एवं अपने घनत्व के कारण होता है। तो वायु की जो श्यानता होता है एवं अपने कम घनत्व के कारण बादल हवा में तैरते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन के उद्भव का प्रथम वैज्ञानिक विवरण किस वैज्ञानिक प्रस्तुत की थी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए आई ओपेरिन ने। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन की खोज किसने की थी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एफ जी बेंटिंग ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? जो विटामिन सी है उसका रासायनिक नाम स्कर्विक अम्ल है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, सुपर फास्फेट उर्वरक का सूत्र है। तो सुपर फास्फेट का उर्वरक का रासायनिक सूत्र C A कोष्ठ H two P O four twice होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी की अधिकतम घनत्व किस ताप पर होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार सेंटीग्रेड ताप पर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एपिलेप्सी रोग का संबंध है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर नाड़ी संस्था से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ड्रॉप्सी की बीमारी के लिए कौन सा मिलावटी तेल उत्तरदायी पाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आजीमोन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड्डियों में फास्फोरस किस रूप में पाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम फास्फेट के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस उपकरण द्वारा ध्वनि तरंगों का प्रयोग करके समुद्र की गहराई नापी जाती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोनार। सोनार के द्वारा समुद्र की गहराई को नापा जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूत्र में जो एल्युमिनियम आने की किस अंग के गड़बड़ होने की संभावना होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वृक्क। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैनोमीटर से क्या नापते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा गैसों के दाब को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है।
तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बुखार कम करने के लिए। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फोटोग्राफी में प्रयुक्त हाइपोरासायनिक रूप से क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम थायोसल्फेट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यूरोक्रोम के कारण। तो मूत्र का जो पीला रंग होता है यूरोक्रोम के कारण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइपोकॉन्ड्रिया बीमारी क्या होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि अपने स्वास्थ्य के विषय में असामान्य मानसिक चिंता की बीमारी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेत्रदान में रोगों नेत्रदान में रोगी जो होता है आँख के किस भाग का प्रतिरोपण करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कार्निया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि पेलाग्रा रोग किस कमी के कारण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नियासिन की कमी के कारण। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रमा के तल से आकाश का काला रंग दिखाई किस कारण से देता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश का प्रकीर्णन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है खसरा होने का कारक होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वायरस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सामान्य स्थिति में हृदय से आने वाले रक्त का कितना प्रतिशत भाग गुर्दे में मिलता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चौबीस प्रतिशत। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नायलॉन प्लास्टिक के आविष्कार कौन थे? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कोरोथर्स, जो उन्नीस सौ सैंतीस में किए थे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रूटाइल किस धातु अयस्क है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा टिटेनियम। टिटेनियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है लेड ऑक्साइड के व्यापारिक नाम क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लिथार्ज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल लिमिटेड कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कोलाबा, महाराष्ट्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्तनधारी प्राणियों में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस पशु का होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा व्हेल। व्हेल स्तनधारी जो प्राणी होता है उसमें रक्त का सबसे अधिकतम तापमान होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीटीपी का टीका किस को किन रोगों से प्रोटेक्शन के लिए लगाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जो डीटीपी जो होता है टिटनेस, डिप्थीरिया तथा हुपिंग कफ के लिए लगाया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वयस्क मनुष्य में हृदय चक्र का कितना तो वयस्क जो मनुष्य होते हैं हृदय चक्र का समय जो होता है कितना होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट एट सेकेंड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मछलियों में श्वसन हेतु अंग क्लो होता है, गिल्स बोलते हैं उसको। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि वाटसन व क्रिक को जीव विज्ञान की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डीएनए के डबल हेलिकल मॉडल की खोज के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एंटोनी वान ल्यूवेनहाक ने किया था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विज्ञान की वह शाखा, विज्ञान की शाखा एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा घास का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कोलन में बैक्टीरिया द्वारा किया जाता है। तो मानव शरीर में विटामिन के का जो निर्माण होता है कोलन में बैक्टीरिया द्वारा किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीडियाट्रिक्स का संबंध किससे है? तो पीडियाट्रिक्स का संबंध बच्चों के रोगों से है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइपोलाइसी हाइपोलाइसीमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्लूकोज की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि हाइग्रोमीटर से क्या नापा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अपेक्षित आर्द्रता। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोमीटर यंत्र से क्या नापा जाता है? तो जो हाइड्रोमीटर होता है उससे अपेक्षित घनत्व को नापा जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेड लाइट का रासायनिक सूत्र क्या है? तो रेड लाइट का जो रासायनिक सूत्र है P B three O four होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट या सुक्रोज भी कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस खनिज को बेवकूफ़ों का सोना कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पाइराइट को। पाइराइट को बेवकूफ़ों का सोना कहा जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एपिलेप्सी रोग का संबंध है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नाड़ी संस्था से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए बी रक्त समूह वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्ति से रक्त ग्रहण कर सकता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए बी, ए बी व ओ रक्त समूह से ए बी रक्त समूह वाला व्यक्ति सम रक्त को ग्रहण कर सकता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एडवर्ड जेनर ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि दूध एक आदर्श आहार है, लेकिन इसमें किन तत्वों की कमी होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आयरन और कॉपर। दूध में आयरन और कॉपर नहीं पाया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शैलिंग प्रतिशत मूंगफली की गुणवत्ता ज्ञात करने का एक आधार शैलिंग प्रतिशत से क्या ज्ञात किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मूंगफली के दाने का प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न कौन सा है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हार्ट उलगेयर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस बकरी को विश्व की दूध की रानी के नाम से जा, भी जाना जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सानेर को। सानेन जो होता है उसे विश्व की दूध की रानी के नाम से भी जाना जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हस्तचालित चारा काटने की जो मशीन में फ्लाई व्हील किस प्रकार के लोहे का बना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ढलवा लोहा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रति सौ ग्राम भैंस के दूध से कितना ऊर्जा प्राप्त होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लगभग नब्बे कैलोरी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हीमोग्लोबिन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य में गैस्ट्रिक रस किस रंग से प्राप्त होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आमाशय। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज पुस्तक किसने लिखी है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डार्विन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोसेसर, जो प्रोसेसर की गति किस मात्रक में पाया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मेगा हर्ट्ज या गीगा हर्ट्ज में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाले हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम हाइपो, सोडियम थायोसल्फेट होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोपाल गैस दुर्घटना में मिक का रिसाव हुआ था, इस गैस का पूरा नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ट्रिटिकम एस्टिकम तथा ट्रिटिकम वेलगेयर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजनोमीटर जो होता है, ऑक्सीमीटर ऑक्सीजनोमीटर से क्या नापा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पौधों की रेखीय वृद्धि को नापा जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलने से कमरे का ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ताप बढ़ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता बढ़ जाती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य की श्रव्यता की जो सीमा होती है बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार आठ हर्ट्ज होती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरा कशीश का रासायनिक सूत्र है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा F S O four dot seven H two O होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैलोमेल का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मर्क्यूरस क्लोराइड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीरे की चमक का कारण है। तो जो हीरे की चमक का कारण प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत तीव्रता का मात्रक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन प्रति कूलाम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो जो विटामिन ई का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारी जल क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ड्यूटेरियम ऑक्साइड। इसका रासायनिक संगठन विधि रखा जाता है डी टू ओ होता है, इसको भी आप याद रखिएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रैकोना रोग किस अंग से संबंधित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आंख से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेपेटाइटिस बी वायरस किस प्रमुख रोग के लिए जिम्मेदार है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पीलिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अग्निशयी रस में पाए जाने वाले एंजाइम ट्रिप्सिन, प्रोटीन या पेप्टोन को किसमें बदला जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा छोटे पेप्टाइड्स में बदला जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य में दाद रोग के रोग कारक कवक का नाम क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा माइक्रोस्पोरम बोलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन के अभाव में होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे भारी धातु कौन सी है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ओस्मियम। सबसे भारी जो धातु है ओस्मियम है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है।
चांदी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोटेशियम का अयस्क कार्नेलाइट का सूत्र है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा potassium chloride magnesium chlorate dot six S two होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरेनियम के नाभिकीय विघटन में अंतः क्या प्राप्त होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लेड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो ध्वनि को जो मापने की जो इकाई होता है डेसिबल होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टेनलेस जो स्टील किन धातुओं को मिश्रित करके बनाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्रोमियम, लोहा और निकिल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वनस्पति विज्ञान की वह शाखा का क्या नाम है जिसमें शैवाल का अध्ययन किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा फाइकोलॉजी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूध से दही बनने वाले जीवाणु का नाम है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कि बैक्टीरियम लैक्टे लैक्टे सॉरी कि दूध से दही बनाने वाले जीवाणु का नाम बैक्टीरियम लैक्टिसी एसिड होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, मधुमेह के रोगों के पेशाब में किसकी अधिकता होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा शुगर की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वचालित ब्रेक किस नियम के आधार पर बने होते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पारसेक के नियम के आधार पर होते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? डीएनए के संश्लेषण का प्रतिपादन कार्नबर्ग ने किया था। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो जी किरणें जी किरणों पर किस प्रकार का आवेश होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा किसी प्रकार का आवेश नहीं होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो कार्बन तिथि निर्धारण विधि का उपयोग होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर का सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वृक्क। वृक्क के माध्यम से शरीर का सारा रक्त शुद्ध होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोफाइट किन्हें कहते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जलीय पौधों को। जलीय पौधों को हाइड्रोफाइट कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो समांतर किरणों के बीच रखी वस्तु के कितने प्रतिबिंब बनते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अनंत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु का सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दूसरा प्रतिबिंब। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल का जल के तेल का जल के तल पर फैलने जाने का क्या कारण है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है तेल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा कम होने के कारण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेंसिल का लेड बना होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलने कठिन होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि लोलक घड़ी, जो लोलक घड़ियाँ होती हैं गर्मी में सुस्त क्यों होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लोलक की लंबाई बढ़ जाने से उनका आवर्तकाल बढ़ जाता है, जिससे घड़ी सुस्त हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊंचे स्थानों पर पानी हंड्रेड सेंटीग्रेड से कम तापमान पर ही क्यों उबलने लगता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि वहाँ वायुमंडलीय दाब कम होती है, जिसके कारण हंड्रेड सेंटीग्रेड तापमान से कम तापमान पर ही पानी उबलने लगता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीतल मिश्र धातु है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जस्ता और तांबे का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैसों के दाब ज्ञात करने वाला यंत्र क्या कहलाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मैनोमीटर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ट्राम्बे में स्थित पांचवा न्यूक्लियर रिएक्टर का क्या नाम है? ध्रुव। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला विज्ञान के क्षेत्र की थी, वह कौन थी? मैडम क्यूरी। 1903 में भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में उन्हें पुरस्कार दिया गया था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी में सुई तो डूब जाती है, जबकि भारी भारी समुद्री जहाज तैरते रहते हैं, इसका कारण है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जहाज के डूबे हुए भाग से हटाए गए पानी का भार सारे जहाज के बराबर होती है, इसलिए वह प्ला-, प्लवन करता है। सुई के द्वारा हटाए गए पानी के भार सुई के भार से कम होता है, जिसे सुई पानी में डूब जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का स्वदेशी निर्मित दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह कौन सा है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इनसेट टू ए है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्य के प्रकाश की सहायता से शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विटामिन डी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हैली पुच्छल तारा प्रति प्रति कितने वर्ष बाद दिखाई देता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा छिहत्तर वर्ष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन तरंगों की सहायता से चमगादड़ रात में सुरक्षित होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अल्ट्रासोनिक तरंगों के सहायता से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि एचआईवी विषाणु से होने वाला रोग कौन सा है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एड्स। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन के। विटामिन के जो होता है रक्त का थक्का जमाने में सहायक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम्पियर सेकंड मात्रक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आवेश की मात्रा होती है। तो अगला प्रश्न आपका है लाफिंग गैस है। तो लाफिंग गैस नाइट्र नाइट्रस ऑक्साइड को कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाह्य चुंबकीय प्रभाव से जो बाह्य चुंबकीय प्रभाव से वैज्ञानिक यंत्रों की सुरक्षा की जाती है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लौह कवर में रखकर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु बिजली के घरों में किस प्रकार की न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा न्यूक्लियर संलयन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैलोमल क्या होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मर्क्यूरस क्लोराइड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मर्क्यूरस सल्फाइड। तो सिंदूर का जो रासायनिक नाम है मर्क्यूरस सल्फाइड कहलाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झूठा सोना कहलाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्राकृतिक में जो पाए जाने वाला आयरन सल्फाइड अथवा आयरन पायराइट्स को झूठा सोना कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है पेनक्रियाटिक पेनक्रियाटिक जूस में पाए जाने वाला एंजाइम है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ट्रिप्सिन एंजाइम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंतों में प्रोटीन को अमीनो अम्ल में विघटित करने उत्प्रेरक होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पेप्सिन एंजाइम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एस्ट्रो डी जो होता है क्या होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाला जापान एक्सरे उपग्रह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो ध्रुव तारा आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है जबकि अन्य तारे नहीं, इसका कारण है ध्रुव तारा का पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की दिशा में स्थिर हो, होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य हृदय में सामान्यतः प्रति मिनट कितनी बार स्पंद करता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बहत्तर बार। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा स्फिग्मोमैनोमीटर जो होता है नामक यंत्र से क्या नापते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ब्लड प्रेशर को। ब्लड प्रेशर को स्फिग्मोमैनोमीटर से मापते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 1902 में कार्ल स्टीनर उन्नीस सौ दो में कार्ल लैंडस्टीनर ने किसकी खोज की थी? ब्लड ग्रुप की खोज की थी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकिरण के कारण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। नाइट्रोजन के कारण प्रोटीन गैस का प्रमुख कारण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, इथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इथोलॉजी में जानवरों के व्यवहार का अध्ययन उनके सामान्य वातावरण में किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेट्राथुलाइट लेट पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एंटी नॉकिंग रेटिंग को बढ़ाने के लिए। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीरे की चमक होती है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरे की चमक होती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपेक्षिक आर्द्रता नापी जाती है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हाइग्रोमीटर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है, तो जो रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है वास्तविक, उल्टा तथा वस्तु से छोटा होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलियो का टीका सर्वप्रथम किसने तैयार किया? तो जो पोलियो का टीका है वह सर्वप्रथम जोन्स ने तैयार किया। जॉन साल्क ने पोलियो का टीका सर्वप्रथम तैयार किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि गोबर गैस का मुख्य संगठक है, तो गोबर गैस का जो मुख्य संगठन है मीथेन है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्वांटोसोम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन प्रति केजी किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा त्वरण का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गाइटर नामक रोग शरीर में किसकी कमी के कारण होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आयोडीन के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो वायरोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो वायरोलॉजी में विषाणु का अध्ययन किया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एस्कॉर्बिक एसिड। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्य व्यक्ति का अनुशीलक रक्तदाब कितना होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 80 एम एम पारे का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि श्वेत प्रकाश में प्रिज्म द्वारा बने वर्णक्रम में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बैगनी रंग का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फाइकोलॉजी के तहत विज्ञान की किस शाखा का अध्ययन किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा शैवाल। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन बी ट्वेल्व। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेनिनजाइटिस नामक रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मस्तिष्क। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनने का कारण है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हिपेरिन की उपस्थिति। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चाय बनने के लिए विद्युत द्वारा केतली में पानी किस विधि द्वारा गर्म होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कन्वेक्शन द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृद्धों की चिकित्सालय शास्त्रीय अध्ययन को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा गैरियाट्रिक्स कहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कहलाता है कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइपोग्लाइसेमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्लूकोज। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि H T L V second नामक वायरस कौन सा रोग होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एड्स। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पिट्यूटरी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंजाइम मूलतः क्या है? तो एंजाइम मूलतः प्रोटीन है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, पित्त का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा लीवर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एस चंद्रशेखर ने। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, साइनोकोबालामिन क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बी ट्वेल्व है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हीरे के भार का मात्रक होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैल्वनीकृत लोहे पर किसका लेप होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर जिंक। गैल्वनीकृत लोहे पर लोहे का लेप होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सीवी रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज करने के दिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सात नवंबर उन्नीस अठारह सौ अट्ठाईस में सात नवंबर अठारह सात नवंबर अठारह सौ अट्ठासी भारत के किस महान वैज्ञानिक का जन्मदिन होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सीवी रमन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग किस बीमारी की रोकथाम के लिए किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा गलकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर का क्या कार्य है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्वांटासोम कहलाती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि पृथ्वी का औसत घनत्व क्या होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि पाँच दशमलव पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर क्यूब होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्य सदैव पूर्व में निकलता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी जो होता है पश्चिम से पूर्व की ओर घूमता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों में वाष्प उत्सर्जन की दर के निर्माण में निर्माण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पोटोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेड लेड का आविष्कार सूत्र क्या है? तो रेड लेड का जो रासायनिक सूत्र का सूत्र है P B three O four है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कोलन में बैक्टीरिया द्वारा होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि डार्क एवेंजर क्या है? इस प्रकार इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक प्रकार का प्रमुख कंप्यूटर वायरस है। जो डार्क अवेंजर होता है एक प्रकार का प्रमुख कंप्यूटर वायरस है। दोस्तों यहाँ पे आपके एक हज़ार plus most important question complete होते हैं। दोस्तों इस वीडियो के यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका Link दे दिया गया है, वहाँ से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर।